तो आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं ANM मतलब ANM वर्कर जो भी सरकारी हॉस्पिटल में काम करती है वो अपना report eSanjivani पोर्टल के माध्यम से कैसे भेज सकती है, फुल डिटेल के साथ एक्सप्लेन करने वाला हूं कि कोई भी नए मरीज को, कोई भी पेशेंट को रजिस्टर कैसे करें, कैसे कैसे क्या क्या फिल करने पड़ेंगे, नाम, उम्र, कौन सी बीमारी है, क्वेरीज कैसे लिखेंगे, और उसके बाद ऑनलाइन हब जो होती है, जो भी आपका जिला लेवल में हॉस्पिटल होता है वहाँ पे जितने भी डॉक्टर मौजूद होते हैं ऑनलाइन, तो उनसे कैसे कंसल्टेशन लेंगे और कैसे वीडियो कॉलिंग में प्रॉब्लम बताएंगे और पूरी जानकारी कवर करने वाला हूं। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना। जो भी मेडिसिन लिखेंगे तो पूरा जो कंप्लीट होगा एक पेशेंट का, तो मैं लाइव करके दिखाऊंगा, तो वीडियो के लास्ट तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे कैसे क्या क्या करना है।
तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र मतलब गूगल ओपन कर लेना है। तो इसको ओपन करने के बाद यहाँ टाइप करने का आता है, तो यहाँ आपको लिखना है e Sanjeevani portal. E Sanjeevani portal जैसे आप लिखेंगे कुछ इस तरह का स्पेलिंग होता है। लिखने के बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद नंबर वन पे ई संजीवनी का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा जो ओरिजिनल है, कुछ इस तरह का दिखता है। इस पर आपको क्लिक मारना पड़ता है। जैसे आप इस पर क्लिक मारेंगे तो कुछ इस तरह का दिखेगा। तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको यूज़र आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन नहीं करना है। उससे पहले अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं या फिर टैब यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ थ्री डॉट नज़र आ रही है, इस पर क्लिक मारना है और यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट मोड को ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा कि जितने भी ऑप्शंस हैं सारे सही सही दिखेंगे और पूरा दिखेंगे, और डेस्कटॉप साइट मोड ऑन नहीं होगा तो सारे ऑप्शन आपको सही नहीं दिखेंगे और आपको रिपोर्ट भेजने में दिक्कत होगी। तो डेस्कटॉप साइट मोड ऑन हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो एक ANM का मैं यूज़र आईडी डाल देता हूँ। तो यहाँ पे सारे लेटर अक्षर जितने भी होंगे सारे कैपिटल लेटर में होंगे, बड़े अक्षरों में होंगे, छोटे अक्षरों में नहीं होंगे। तो जो भी आपका यूज़र आईडी है आपको डाल देना है, जो भी आपका पासवर्ड है वो भी यहाँ पे आपको डाल देना है। और यहाँ लिखा है I am not a robot, तो ये वाले बॉक्स में टिक मारना है तो ये वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद लॉगिन पे आपको क्लिक मारना है। तो देखिए लॉगिन पे मैं जैसे ही क्लिक मारता हूँ तो ये लॉगिन हो चुका है। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो सबसे पहले आपको एक नए मरीज का जो भी बच्चा है, जो भी लड़का है या लड़की है, जो भी है, उसको रजिस्टर करना है। तो यहाँ साइड में दिया हुआ है रजिस्टर न्यू पेशेंट। तो मैं थोड़ा सा क्लोज करके दिखाता हूँ ताकि आपको सारे ऑप्शंस नज़र आएंगे। तो सेकंड नंबर पे वो वाला ऑप्शन दिया है रजिस्टर न्यू पेशेंट का, तो इस पर मैं क्लिक मारता हूँ।
तो देखिए यहाँ पे एक फॉर्म आ गया, यहाँ पे सारे डिटेल भरने पड़ेंगे पेशेंट के। तो मेन मेन चीज़ आपको यहाँ पे सिर्फ भरना है। अगर आप चाहें तो सारा ऑप्शंस भी आप भर सकते हैं, लेकिन वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। मेन मेन चीज़ आपको यहाँ पे भरना है। तो मैं मेन मेन चीज़ भर के दिखाता हूँ। तो देखिए सबसे पहले पेशेंट का नाम बोल रहा है लिखने के लिए। तो देखिए पेशेंट का तीन नाम हो सकता है। अगर मिस्टर राहुल कुमार है तो तीन नाम हुआ, फर्स्ट नेम में मिस्टर आ जाएगा, मिडिल नेम में राहुल आ जाएगा और लास्ट नेम में कुमार आ जाएगा। लेकिन इसमें अगर आप तीनों नाम डालेंगे तो नहीं लेगा, सिर्फ आपको फर्स्ट नेम इंटर करना है। जैसे राहुल मैन नाम है तो राहुल डालना है। तो मैं फर्स्ट नेम में डाल देता हूँ, एक का मैं रजिस्टर करने वाला हूँ तो फर्स्ट नेम में डाल देता हूँ। तो मैंने डाल दिया। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, और भी ऑप्शंस हैं लेकिन वो भरने नहीं है, इतने इम्पोर्टेंट नहीं है। आप चाहें तो भर सकते हैं, आपकी मर्जी, लेकिन मैं नहीं भरूंगा तो आप भी छोड़ देना। उसके बाद आपको यहाँ पे आ जाना है, यहाँ पेरेंट्स का नाम लिखने के लिए दिया है, चाहे वो उसके मम्मी का नाम लिखे या उसके पापा का नाम लिखे या फिर मम्मी पापा में किसी का भी लिखे। तो यहाँ फादर सेलेक्ट किया हुआ है तो मैं फादर का नाम इसका लिख देता हूँ। तो यहाँ पे भी ध्यान में रखना है कि गैप उप नहीं देना, मेन जो नाम है टाइटल वही डालना है। अगर इनका मनोज कुमार नाम है तो मनोज कुमार नहीं लिखना, सिर्फ मनोज ही लिखना है। उसके बाद नीचे जो इम्पोर्टेंट है वो है एज, ईयर और महीने में लिखना है। तो ईयर में मैं पहले क्लिक मारता हूँ, यहाँ से ईयर सेलेक्ट कर लेता हूँ कि कितने साल का है। उसके बाद यहाँ दिया है मंथ, मतलब कितने महीने का हो गया है। तो यहाँ पे महीने में क्लिक मारता हूँ और महीना में सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये इतने साल और इतने महीने का अभी है प्रेजेंट में। नीचे ब्लड ग्रुप तो आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है तो आप छोड़ देना। उसके नीचे दिया है मैरिटल स्टेटस, मतलब इसकी शादी हुई है या नहीं, मैरिड है या अनमैरिड है, तो वो सेलेक्ट करना है। तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है तो ये खाली छोड़ देना है आपको। उसका नीचे पेशेंट का मोबाइल नंबर पूछ रहा है तो इसको भी खाली छोड़ देना है, और ईमेल आईडी पूछ रहा है, इसको भी खाली छोड़ देना है। अब इधर आ जाना है आपको। तो यहाँ पे फ़ोटो मांग रहा है पेशेंट का, तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। नीचे दिया है जेंडर, मतलब ये लड़का है या लड़की है, मेल है या फीमेल है, तो यहाँ से वो सेलेक्ट कर लेना, ये इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ से मैं मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ, जिसका नाम लिखा है वो लड़का है तो मेल यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे एड्रेस पूछ रहा है, तो पहले एड्रेस लाइन में आपको विलेज का नाम लिख देना है, गांव का नाम लिख देना है, तो मैं लिख देता हूँ। और उसके बाद सेकेंड एड्रेस लाइन को खाली छोड़ देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक मारना है, यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, तो यहाँ से मैं बिहार सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे है डिस्ट्रिक्ट पूछ रहा है, तो पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद नीचे दिया है विलेज या फिर सिटी, तो मेरा विलेज या सिटी, तो आपको ब्लॉक का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करना है, तो मैं अपने ब्लॉक का नाम सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद नीचे दिया है पिन कोड, तो पिन में आपको अपने एरिया का पिन कोड डालना है, तो मैं अपने एरिया का पिन कोड डाल देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिया है तो थोड़ा सा इधर करना है आपको, यहाँ पे दिया है रजिस्टर का ऑप्शन, तो ग्रीन लाइन पे आपको क्लिक मारना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है रजिस्टर सक्सेसफुली, तो ये रजिस्टर हो चुका है पेशेंट का नाम। तो रजिस्टर होने के बाद अब आपको इस पेशेंट का जो भी दिक्कत है, मतलब जो भी बीमारी है, क्वेरीज लिखनी है और डॉक्टर से कंसल्टेशन लेनी है। तो उसके लिए तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन दिया है, देख सकते हैं आप, थोड़ा सा मैं क्लोज करके दिखाता हूँ। तो इस पे आपको क्लिक मारना है। यहाँ लिखा है रजिस्टर्ड पेशेंट्स, तो इस पे क्लिक मारेंगे तो सारे पेशेंट का यहाँ नाम शो होगा। तो देखिए ये वाला नाम अब ये हमने दर्ज किया, जो रजिस्टर किया इस पेशेंट का नाम, तो आफ्ताब नाम से है। तो अब इसका जो भी बीमारी है वो दर्ज करने के लिए आपको थोड़ा सा इधर करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे प्लस का निशान दिया है क्रिएट केस, तो इस पर आप जैसे ही क्लिक मारेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा। तो यहाँ देखिए लिखने का है enter query, please enter queries, तो जो भी बीमारी है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पे मैं फीवर लिख देता हूँ, आपको जो भी लिखना है, जो भी उस पेशेंट को बीमारी होगा वो यहाँ पे लिख देना है। लिखने के बाद यहाँ देखिए टेली कंसल्ट हेल्थ फैसिलिटी, तो इस पर क्लिक मारना है। यहाँ से आपको हब सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरा पूर्णिया हब पड़ता है इसलिए यहाँ पूर्णिया का नाम दिखा रहा है। आपका आपका हब दिखेगा जो भी रहेगा, जिस नाम से रहेगा। तो यहाँ से मैं हब पूर्णिया सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे एक ही ऑप्शन दिया है। तो हब पूर्णिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं दिया है डॉक्टर्स ऑनलाइन, तो सेलेक्ट डॉक्टर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक मारना है। तो जितने भी डॉक्टर्स ऑनलाइन होंगे सारे यहाँ पे शो होंगे। तो यहाँ पे आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे तीन तरह के डॉक्टर मिलेंगे। बहुत सारे अवे होंगे, मतलब जो ऑफलाइन होंगे, जो अभी ड्यूटी पे नहीं है तो उनको छोड़ देना है। कुछ डॉक्टर बिजी मिलेंगे तो वो दूसरे वाले ANM से शायद अभी बात कर रहे होंगे या फिर दूसरे वाले पेशेंट से बात कर रहे होंगे, इसलिए बिजी होंगे। तो जो डॉक्टर अवेलेबल होंगे वो यहाँ पे अवेलेबल दिखाएंगे। तो अवेलेबल वाला आपको ढूंढना है। यहाँ पे बहुत सारे डॉक्टर का नाम दिखेगा, तो आपको एक एक डॉक्टर पे जाना है, जो अवेलेबल होगा उसी को कॉल करना है। तो यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। तो देखिए ये वाला डॉक्टर अवेलेबल है, तो इसको मैं कॉल करता हूँ और उसका सिंक पे क्लिक मारता हूँ। तो देखिए ये मैसेज चला गया है, देखिए कॉल रिसीव भी कर लिया। देखिए कॉल रिसीव करने पर कुछ इस तरह का दिखेगा, वीडियो कॉलिंग की तरह। देखिए नीचे स्क्रीन दिख रहा है। तो अब मैं आवाज़ सुनाता हूँ कैसे मैंने बात किया है।
क्या दिक्कत है?
सिर में दर्द है सर।
फीवर भी रहता है?
नहीं सर, सिर्फ सिर में दर्द रहता है, मतलब आँख के पास थोड़ा थोड़ा दर्द होता है।
तो देखिए इनको मैंने प्रॉब्लम बता दिया सिर दर्द के बारे में, तो इन्होंने पूछा कि बुखार भी रहता है, तो देखिए अब वो दवाई लिखेंगे। तो अगर आप वहाँ क्वेरीज़ में लिख देंगे और आप अगर वीडियो कॉल में नहीं भी बताएंगे फिर भी आपका दवाई लिख देगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको सिर्फ मैं लाइव प्रूफ के तौर पे दिखाया ताकि आपको ट्रस्ट हो जाए कि ये कंसल्टेशन चल रही है। तो आपको क्वेरीज़ में जो भी बीमारी है पेशेंट का वो लिख देना है और उसके बाद वीडियो कॉल जैसे ही आएगा, मतलब डॉक्टर वीडियो कॉल लगाएगा तो आपको कैमरा बंद कर देना है और वो ऑटोमेटिक दवाई लिख देंगे, उतना चिंता करने की कोई बात नहीं। और आप चाहें तो बात भी कर सकते हैं, जैसी जो जो सवाल पूछेंगे वो, वो आपको बता देना है, कोई भी कर सकता है इस तरीके से। तो देखिए कंसल्टेशन अब पूरी होने वाली है, ऑटोमेटिक कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा और दवाई लिख देगा। तो थोड़ा सा मैं स्पीड कर देता हूँ, डॉक्टर साहब अभी दवाई लिख रहे हैं। तो देखिए ये कंसल्टेशन कंप्लीट हो गई है, दवाई लिख दिए हैं। तो सिर दर्द के लिए देखिए क्या-क्या लिखा है। तो इस तरीके से पूरा हो जाएगा आपका कंसल्टेशन और एक पेशेंट का कंप्लीट हो गया। इसी तरीके से फिर से एक नया पेशेंट का रजिस्टर करना है और इसी तरीके से क्वेरीज लिखनी है बीमारी, और उसके बाद इसी तरीके से फिर दवाई के लिए डॉक्टर को ढूंढना है, जो अवेलेबल होंगे उसको कॉल करना है, सिंक के मैसेज पे क्लिक मारना है, फिर उनको कॉल चला जाएगा, वीडियो कॉलिंग के माध्यम से बात करना है और आपका एक मरीज का कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद दवाई आपको मिल जाएगा।
तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसी नई जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपको किसी और भी बारे में जानकारी चाहिए या फिर कुछ भी अगर समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में वीडियो के नीचे लिख सकते हैं, आपके सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा और हो सकेगा तो मैं उस पर वीडियो भी बना दूंगा। तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ऐसे ही प्यार और सपोर्ट देते रहिए।